सभी को नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अप्रेंटिसशिप की जो नई वैकेंसी आई है हमारी हरियाणा रोडवेज कैथल डिपो में, उसके बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये नोटिस अभी जारी हुआ और इसमें हरियाणा रोडवेज कैथल में अप्रेंटिसशिप की अलग अलग ट्रेड के लिए कैंडिडेट भर्ती किए जाएँगे और ये शिक्षुता अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के तहत होगा, यानी कि इसके रूल नियम पहले फिक्स हो चुके हैं। और इसमें बताया गया है कि शिक्षुता अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के अंतर्गत निम्नलिखित प्रशिक्षुओं का चयन किया जाना है। चयनित प्रशिक्षुओं की प्रशिक्षण अवधि एवं प्रशिक्षण भत्ता शिक्षुता अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के अनुसार देय होगा। प्रशिक्षुओं का विवरण ट्रेड वाइज इस प्रकार से है। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नहीं भूलें। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। तो दोस्तों, जो ये पोस्ट आपकी निकल के आई है, ये हरियाणा रोडवेज के कैथल डिपो की, और इसमें इस प्रकार से कुल मिला के नो ट्रेड के कैंडिडेट पार्टिसिपेट कर सकते हैं, और जो इसमें आपकी ट्रेड रहेंगी वो इस प्रकार से हैं। पेंटर के कुल दो छात्र लिए जाएँगे, यानी कि इनके पास दो वैकेंसी हैं। वेल्डर की दो वैकेंसी है, कारपेंटर की तीन, कोपा की दो, टर्नर की दो। एमएमवी मोटर मैकेनिक व्हीकल की सबसे ज़्यादा बाईस वैकेंसी हैं। स्टेनो हिंदी की दो, इलेक्ट्रीशियन की तीन और टेलरिंग इन सेविंग यानी कि ड्रेस मेकिंग सेविंग टेक्नोलॉजी इनकी कुल दो वैकेंसी हैं यहाँ पे, ठीक है। और टोटल चालीस वैकेंसियों पे कैंडिडेट भर्ती करेगी हरियाणा रोडवेज कैथल डिपो। तो दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले अप्रेंटिस पोर्टल पे आपका रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है। अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करके दिए गए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करके आप अपने मोबाइल से ही रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, इसके लिए जो आपको साइट विजिट करनी होगी वो होगी आपकी apprenticeship India dot G O V dot in, ठीक है। इसमें आपके जो आवेदन शुरू होंगे वो 25 अक्टूबर से लेकर 3 नवंबर तक आप आवेदन कर सकते हैं, यानी कि इसमें कुल आपको 9 दिन दिए गए हैं और 3 अक्टूबर को शाम को 5 बजे तक ही आपके आवेदन स्वीकार किए जाएंगे। आवेदन करते समय उम्मीदवार अपना photo, Aadhaar number, ID, domicile, matric प्रमाण पत्र, आईटीआई विभाग द्वारा जारी आईटीआई की मूल कॉपी ही अपलोड करें। यानी कि कुछ दोस्त स्कैन कॉपी करके फोटो कॉपी इस तरह की लगा देते हैं, वो क्लियर विजिबल नहीं होती, तो वो कैंडिडेट मान्य नहीं किए जाएंगे। ठीक है दोस्तों, इसमें नेक्स्ट बताया गया कि अगर ऑनलाइन आवेदन में किसी भी प्रार्थी की माता पिता का नाम, जन्म तिथि व नियुक्ति से पूर्व उसके दस्तावेजों का निरीक्षण उपरांत कोई भी त्रुटि पाई जाती है तो उसका आवेदन रद्द कर दिया जाएगा। यानी कि कई कैंडिडेट की प्रोफाइल इनकरेक्ट होती है, जैसे किसी के पिताजी का नाम प्रदीप कुमार है और दसवीं के डीएमसी में प्रदीप है, तो ये अलग अलग हो गया। इसलिए आपकी अप्रेंटिसशिप प्रोफाइल में सेम नाम होना चाहिए जो आपके डॉक्यूमेंट में है।
ठीक है? फाइनल लिस्ट जारी होने उपरांत यदि आवेदक एक सप्ताह के अंदर अंदर अपनी उपस्थिति कार्यालय में नहीं देता तो उसकी नियुक्ति रद्द हो जाएगी। यानी कि आपको एक सप्ताह में अपनी रिपोर्ट करनी है। और जो आपका चयन प्रक्रिया रहेगी वो आईटीआई मार्कशीट में जो आपके अंक मिले हैं उसके आधार पर मेरिट सूची बनाई जाएगी और जो मेरिट में आएगा कैंडिडेट केवल उसी का चयन किया जाएगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट के साथ। जय हिंद।